जय हिंद दोस्तों। तो फाइनली SSB कांस्टेबल ट्रेड्समैन भर्ती 2020 का जो फिजिकल का आपका डेट है वह रिलीज कर दिया गया है और इसके बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताए थे। 23 जनवरी से आपका पीटी पीएसटी जो है शुरू हो रहा है और ये फिजिकल आपका दो साल के बाद जो है कंडक्ट कराया जा रहा है। आप सभी को पता है 2020 में आपका ये भर्ती आया था अगस्त महीना में और सितंबर तक इसका फॉर्म चला था और सबसे पहले आपका इसमें पीटी पीएसटी ही होने वाला है जो कि दो साल बाद यानी कि 23 जनवरी 2023 से आपका कंडक्ट होगा। तो इस वीडियो में जानेंगे कि जो आपका फिजिकल होने वाला है तो डॉक्यूमेंट जो है आपको कौन कौन से लेकर जाना है रैली सेंटर पर और इसके अलावा फिजिकल के अंतर्गत आपका क्या क्या होगा, यानी कि रनिंग जो है इसमें कितने किलोमीटर होंगे, इसके अलावा Height आपका कितना मेजरमेंट किया जाएगा, Chest आपका कितना मापा जाएगा, Weight कितना मापा जाएगा और इसके सिलेक्शन प्रोसेस की कंप्लीट जानकारी आज की इस वीडियो में जानेंगे। और दोस्तों आपके पास समय जो है काफ़ी कम है क्योंकि 23 जनवरी से इसका फिजिकल है, अभी आपके पास लगभग जो है 12 से 13 दिन ही समय बचा है, तो समय काफ़ी कम है, तो सभी डॉक्यूमेंट जो है आपको तैयार करके रखना होगा। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले तो आप सभी को बता दें कि जो इसका एडमिट कार्ड है, इसका जो फिजिकल का एडमिट कार्ड है वह आपका 15 जनवरी तक जो है आ जाएगा। 15 जनवरी तक जो है इसका एडमिट कार्ड रिलीज कर दिया जाएगा। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है पीटी पीएसटी के लिए। तो सबसे पहले तो आपको चाहिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट। अगर आप सभी फॉर्म अप्लाई किए होंगे तो आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट डेफिनेटली होगा, क्योंकि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है आपसे मांगा गया था। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है। और कांस्टेबल ट्रेड्समैन में कुक, वाशरमैन, बार्बर, सफाई वाला, water carrier, waiter, tailor, gardener या कोबलर, इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं तो यहाँ पे मांगा गया था आपके साथ टेंथ पास और साथ ही साथ जो है two year work experience in respective trade, यानी कि दो साल का वर्क एक्सपीरियंस जो है इनमें से किसी भी जिस ट्रेड के लिए आप फॉर्म अप्लाई किए हैं उस ट्रेड से रिलेटेड आपके पास होना चाहिए। तो इसके नोटिफिकेशन में इसके जो क्वालिफिकेशन का डिटेल्स था उसमें ये मेंशन किया गया था। तो दोस्तों आपके पास सबसे पहले तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए और ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है दो साल का मिनिमम आपके पास होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट की बात करें तो एडमिट कार्ड। अगर आपके पास अभी तक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो जल्द से जल्द आप सभी एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जिस भी ट्रेड के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं उस ट्रेड से रिलेटेड जो है बना लीजिए। और यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट जानकारी आपको बता दें, जो एक्सपीरियंस आपके पास सर्टिफिकेट है उसे आप प्रयास कीजिएगा, अगर अभी तक आप नहीं बनाए हैं तो 2020 में जो आपका डेट है यानी कि 2018 से 20 का जो है डेट उसमें मेंशन करने के लिए 2020 के बाद डेट जो है उसमें आप ना लगाए, क्योंकि अगर 2020 के बाद अगर आप डेट वहाँ पे लगाते हैं तो फिर आपसे जो है वहाँ पे पूछा जा सकता है कि 2020 में ये वैकेंसी आया था और फिर 2021 में एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ये कैसे। तो दोस्तों 2020 20 के पहले का डेट का होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों एडमिट कार्ड तो आपको डाउनलोड करना होगा, वो आपको लेकर जाना होगा। साथ ही साथ यहाँ पे जो कास्ट सर्टिफिकेट है, तो कास्ट सर्टिफिकेट जो है आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट के माइंड में ये होगा कि कास्ट जो सर्टिफिकेट है वह स्टेट का चाहिए या सेंट्रल का। तो आप सभी को बता दें, हालांकि ये तो एक सेंट्रल जॉब है, आप सभी को पता है SSB का जो ये भर्ती है सेंट्रल जॉब होता है, तो इसमें जो है सेंट्रल का जो है कास्ट सर्टिफिकेट आपके लिए बेस्ट होगा। लेकिन अगर आपके पास सेंट्रल का सर्टिफिकेट नहीं है तो आप स्टेट का भी लेकर जा सकते हैं, क्योंकि अभी हाल ही में बीएसएफ का आप सभी को पता होगा, बीएसएफ या सीएम का जो है फिजिकल कंडक्ट कराया गया है, तो उसमें भी सेंट्रल का मांगा गया था, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट स्टेट लेवल का लेकर गए थे तो उन्हें जो है बाहर नहीं किया गया, तो स्टेट का भी यहाँ पे आपका चल जाएगा। लेकिन अगर आप सेंट्रल का बनवा सकते हैं 10 दिन के अंदर तो आप सभी इसे बना लीजिए, नहीं तो स्टेट का भी है तो इससे काम आपका चल जाएगा। स्टेट का भी कास्ट सर्टिफिकेट है तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सेंट्रल का रहेगा तो बेस्ट रहेगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है वह है डोमिसाइल सर्टिफिकेट, यानी कि निवास प्रमाण पत्र। इसके बाद दोस्तों टेन पासपोर्ट साइज फोटो, तो आप सभी को बता दें फोटो आपको जो नवीनतम आपका फोटो है उसे जो है रिसेंट का फोटो आपको लेकर जाना होगा, कम से कम दस फोटो जो है आप साथ में लेकर जाइएगा। इसके अलावा दोस्तों आईडी प्रूफ, आप सभी को बता दें आईडी प्रूफ में जो है Aadhaar card, PAN card, voter ID card या ड्राइविंग लाइसेंस, इनमें से कोई एक डॉक्यूमेंट जो है आप लेकर जा सकते हैं। सबसे बेस्ट आपके लिए आधार कार्ड रहेगा क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट के पास ये रहता है। तो इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट आप एक लेकर जा सकते हैं जिस पर आपका डीओ भी सही होना चाहिए और उस पर जो है फोटो भी आपका होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट है वो है आपका टेंथ का सर्टिफिकेट एंड मार्कशीट। आप सभी को बता दें ये टेंथ लेवल का आपका भर्ती था कांस्टेबल ट्रेड्समैन का, तो इसमें टेंथ का सर्टिफिकेट और मार्कशीट जो है आपको लेकर जाना होगा। अगर आप सभी ट्वेल्थ पास है तो ट्वेल्थ का भी आप सभी साथ में रख लीजिएगा। और जितने भी डॉक्यूमेंट आपको बताए हैं यहाँ पे आप सभी को बता दें ये जितने भी डॉक्यूमेंट आपको बता रहे हैं ये सभी डॉक्यूमेंट ओरिजिनल फॉर्मेट में होना चाहिए, इसका टू कॉपी नहीं चलेगा, ओरिजिनल जो है फॉर्मेट है वो आपको लेकर जाना होगा और साथ ही साथ टू कॉपी भी आपको रखना होगा। तो ओरिजिनल जो है सभी डॉक्यूमेंट आपको लेकर जाना है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि जो आपका ये भर्ती है इसमें फिजिकल में क्या-क्या होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें अब फिजिकल की डिटेल्स के बारे में, यानी कि पीटी पीएसटी के अंतर्गत आपका क्या-क्या होगा। तो यहाँ पर देख लीजिए ये इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन है और इसी नोटिफिकेशन में जो है इसकी कंप्लीट डिटेल्स आपको पीटी पीएसटी का देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले जो है आपका इसमें पीटी होने वाला है, यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, और फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के अंतर्गत आप सभी को पता है रनिंग जो है कंडक्ट कराया जाता है। तो यहाँ पर देख लीजिए, इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं, जो कि सभी ट्रेड का यहाँ पे नाम दिया गया है, तो इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए अगर आप फॉर्म फिल किए हैं, जैसे कि कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए, तो इसका जो आपका रनिंग होगा 4.8 किलोमीटर रेस इन 24 मिनट। आप सभी को बता दें यहाँ पे रनिंग जो आपका कंडक्ट कराया जाएगा 4.8 किलोमीटर इन 24 मिनट में मेल के लिए। और अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट है तो आपका 2.4 किलोमीटर का रनिंग होगा 18 मिनट में। इसके बाद दोस्तों जब आप पीईटी क्वालिफाई कर जाएंगे उसके बाद आपका पीएसटी होगा और पीएसटी के अंतर्गत आपका Height, Weight और Chest जो है मापा जाएगा। तो यहाँ पे Height की बात करते हैं तो यहाँ पर देख लीजिए कांस्टेबल ट्रेड्समैन के बारे में, तो यहाँ पर देख सकते हैं for constable, carpenter, plumber, painter, cook, washerman, barber, सफाई वाला, water carrier, waiter, tailor, gardener and cobbler. इनमें से किसी भी पोस्ट के लिए यानी कि कांस्टेबल ट्रेड्समैन के लिए अगर आप फॉर्म फिल किए हैं तो आपका जो Height मेजरमेंट किया जाएगा एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। और फीमेल की बात करें तो फीमेल के लिए आपका एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर Height इसमें मांगा जाएगा। इसके बाद दोस्तों Chest की बात करें तो आपका अठहत्तर सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके आपको तिरासी सेंटीमीटर यहाँ पे करना होगा। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसे स्टेट और कुछ ऐसे कम्युनिटी है जिन्हें Height में रिलैक्सेशन दिया गया है, जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए गढ़वाल, कुमाऊन, इसके अलावा गोरखा, डोगरा, मराठा, इन सभी कम्युनिटी से अगर आप बिलोंग करते हैं या बिलोंग करते हैं अगर आप सभी सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, मेघालय, असम, हिमाचल प्रदेश, कश्मीर रीजन, तो यहाँ से या लद्दाख से अगर आप बिलोंग करते हैं जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, तो इन सभी स्टेट या केंद्र शासित प्रदेश से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपका Height मेजरमेंट किया जाएगा एक सौ पैंसठ और फीमेल के लिए एक सौ पचपन। और इसके अलावा Chest जो है आपका सेम रहेगा अठहत्तर सेंटीमीटर। और अगर आप सभी बिलोंग करते हैं शेड्यूल ट्राइब से यानी कि एसटी कैटेगरी से, all India candidate ST category के लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ पचास, Chest आपका छिहत्तर और पाँच सेंटीमीटर एक्सपेंशन करके आपको यहाँ पे इक्यासी करना होगा। तो दोस्तों ये जो कांस्टेबल ट्रेड्समैन की जो आपका Height, Weight और Chest है ये आपका मापा जाएगा। इसमें Weight आपका कितना चाहिए ये भी इस वीडियो में जानेंगे। तो Weight जो है आपका Height एंड एज के अकॉर्डिंग मापा जाएगा, जो कि आगे आपको बताएंगे। इसके अलावा दोस्तों जो भी फीमेल कैंडिडेट आया पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं, क्योंकि इसका भी फिजिकल आपका होने वाला है, तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर ये फीमेल के लिए केवल भर्ती था, तो एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर इन सभी स्टेट या कम्युनिटी से है तो एक सौ पचपन और ऑल इंडिया एसटी के लिए एक सौ पचास सेंटीमीटर। तो दोस्तों ये जो है आपका फिजिकल के अंतर्गत होने वाला है। और लेबोरेटरी असिस्टेंट या वेटरनरी के लिए, तो इसका तो ऑलरेडी वेटरनरी का जो है आपका यहाँ पर देख लीजिए वेटरनरी के लिए एक सौ सत्तर सेंटीमीटर रहेगा। और इन सभी जो आपका कैटेगरी या कम्युनिटी है या स्टेट है तो इनके लिए एक सौ पैंसठ।
और फीमेल के लिए 155 सेंटीमीटर और ऑल इंडिया एसटी के लिए एक और फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर। तो अगर आप सभी लेबोरेटरी असिस्टेंट या वेटरनरी पोस्ट के लिए फॉर्म फिल किए थे तो आपका Height जो है 170 सेंटीमीटर मापा जाएगा। और ड्राइवर का तो ऑलरेडी आपका हो चुका है, आप सभी को पता होगा। तो दोस्तों ये जो है आपका पीटी और पीएसटी के अंतर्गत ये आपका होने वाला है। अब दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं कि जब आप पीटी पीएसटी क्वालिफाई कर जाएंगे तो उसके बाद आपका रिटेन एग्जाम होगा। तो रिटेन एग्जाम के लिए जो है आपका अलग से एडमिट कार्ड आएगा पीटी पीएसटी कंडक्ट होने के बाद। तो रिटेन एग्जाम का भी डिटेल्स यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। इसमें हंड्रेड जो है आपका प्रश्न रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप का और हंड्रेड मार्क्स का आपका एग्जाम होगा और इसमें दो घंटा आपको जो है समय मिलेंगे। और जो आपका प्रश्न है general knowledge, mathematics, reasoning and general English या हिंदी, तो इनमें से जो है आपका प्रश्न पूछा जाएगा। ये इसका सिलेबस है जनरल नॉलेज का, मैथमेटिक्स का, रीजनिंग का और इंग्लिश या हिंदी में से कोई एक सब्जेक्ट आप ले सकते हैं। हंड्रेड आपका प्रश्न रहेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप का, हंड्रेड मार्क्स का और दो घंटा आपको समय इसमें दिया जाएगा। तो ये आपका पीटी पीएसटी के बाद जो है सेकेंड फेज के अंतर्गत कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद दोस्तों मिनिमम यहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स भी यहाँ पे बताया गया है, तो आप सभी देख लीजिए 45 परसेंट एस सी के लिए और 50 percent E W S O B C and ex serviceman and general के लिए। इसके बाद दोस्तों आपका document verification and skill test, तो यहाँ पे आप सभी को बता दें जब आप रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर जाएंगे उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और जो डॉक्यूमेंट अभी आपको बताए हैं वो सभी डॉक्यूमेंट जो है आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय जो है लगेगा। और इसके अलावा पीटी पीएसटी के समय भी आपसे चेक किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ पे भी बताया गया है कि जितने भी डॉक्यूमेंट है आपको लेकर जाना होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए रिटन एग्जाम के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, देन आपका स्किल टेस्ट होगा यानी कि ट्रेड टेस्ट होगा। और ट्रेड टेस्ट के बारे में मैं अलग से वीडियो आप सभी के लिए बना देंगे कि ट्रेड टेस्ट में क्या क्या होता है। आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट को पता भी होगा स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट दोनों सेम ही है। इसके बाद दोस्तों जो आपका ट्रेड टेस्ट होगा ये 50 मार्क्स का होने वाला है। तो ये जो स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट जो है आपका 50 मार्क्स का कंडक्ट कराया जाएगा। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद जो है आपका कंडक्ट होने वाला है। इसके अलावा यहाँ पे मेडिकल आपका होगा, देन आपका यहाँ पे देन इसके बाद जो है अगर मेडिकल में कोई प्रॉब्लम होता है तो रिव्यू मेडिकल आपका होगा, देन उसके बाद आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। यहाँ पर देख सकते हैं फाइनल सिलेक्शन। तो दोस्तों ये आपका सिलेक्शन प्रोसेस के अंतर्गत होने वाला है। अभी जो आपके लिए केवल इम्पोर्टेंट है वो है आपका Height, Weight और Chest मापा जाएगा और एक आपका रनिंग होने वाला है। यहाँ पे बात कर लेते हैं Weight के बारे में कि Weight जो है कितना आपसे मांगा जाएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए ये रहा Weight का डिटेल्स, यहाँ पे आप सभी देखेंगे ये जो है आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा Weight का डिटेल्स। तो फीमेल कैंडिडेट के लिए ये रहेगा आपका Weight का डिटेल्स। तो यहाँ पे इसका जो है स्क्रीनशॉट आप सभी लेकर चेक कर सकते हैं सभी जो है Height एंड एज के अकॉर्डिंग। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे मेल कैंडिडेट का दिया गया है और आपका Height जो है मिनिमम एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मापा जाएगा, यानी कि मान लीजिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर। तो अगर आपका एज अठारह से बाईस है तो इक्यावन से बासठ के जी के बीच आपका जो है वेट होना चाहिए। तेईस से सत्ताईस के बीच अगर आपका एज है तो बावन पॉइंट फाइव से चौंसठ पॉइंट फाइव के बीच जो है आपका वेट होना चाहिए। तो दोस्तों इसे आप सभी जो है स्क्रीनशॉट लेकर चेक कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग जो है जितना भी आपका Height होगा, अगर मान लीजिए आपका Height जो है यहाँ पे एक सौ छिहत्तर सेंटीमीटर है तो इतना वेट आपका होना चाहिए अठारह से बाईस एज ग्रुप के लिए, तेईस से सत्ताईस वाले के लिए इतना होना चाहिए। तो इसे आप सभी जो है खुद देख सकते हैं, क्योंकि अगर इसे बताएं तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। सभी जानकारी इस वीडियो में मैंने आपको बताए हैं। कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।